डॉक्टर संबित पात्रा आप ही के पास पहले आते हुए 2014 का साल आपको याद दिला देती हूँ थोड़ा सा काटा पीछे ले जाए तब भी आप यही रॉबर्ट वाडरा रॉबर्ट वाडरा कर रहे थे साड़े चार साल हो गए क्या निकला जाच में या फिर फिर एक नए सिरे से चुनावी रणनीती के लिए आप रॉबर्ट वाडरा का इस्तमाल करेंगे उनके केसे का इस्तमाल करेंगे यह आरोप है जवाब दीज़े देखिया अंजिना जी मैं भी थोड़ा काटा आगे की तरफ लाता हूँ 2014 में हमने आरोप लगाय थे 2015 में विकानेर वाले केस में उनके खिलाफ एफायार भी हुआ वहाँ भी जांच चालू हो गई एडी ने भी जांच चुरू किया 2016 में धिंगरा कमीशन ने अपने रिपोर्ट को रखा 2015 में धिंगरा कमीशन बन गया था 2017-2018 में एडी ने पूरी जांच की और 2018 में ही याद करिये एडी ने कहा कि रॉबर्ट वाडरा को 25 करोड रुपए इसी केस में जिस केस में अभी एफायार हुआ है उसी केस में इंकम टैक्स डिपार्टमेंट को देना होगा क्योंकि उन्होंने चुना लगाया था इंकम टै करें जोस्ता हूं ऐसा काम ही क्यों करिए की आप डर लगा रहता है कि आप इस्तिमाल हो सकते हैं आप नेकी से काम करते हैं आप कर अप्रफिन नहीं करते घचा पैसा लूटते नहीं, आप करोडों खर्बों गरीबों का लूट के अपने जेब में रखते नहीं, तो आपको डर नहीं होता, इसी और का तो कोई इस्तिमाल नहीं कर लेता है रोड पे, रोड में चलते किसी इनसान पे हमें फायर कर सकते हैं, क्या बिल्कुल नहीं कर सकते है देखे मैं एक छोटे सी कागज पहली बार आज तक पर दिखाऊंगा यह breaking news होगा बड़ा मैं इसको मैं कहूंगा camera person को कि आप zoom करके दिखाए यह कागज आज तक कभी देखा नहीं गया था मैं भी permission दिखा रहा हूँ कि secret कागज नहीं है यह कागज उस file का है जो रॉबर्ट पांच एकड गुरुग्राम में पास हो रहा था जानते इस कागज में क्या लिखा है इस कागज में लिखा हुआ है कि जो डारेक्टर साहब है जिनका नाम रॉबर्ट वाडरा है उनके पास financial capability नहीं है नहीं उनके पास experience है क्या किया जाए मगर डारेक्टर का नाम रॉबर जी का साइन है यह 21st 03 2008 का है और आप देखेगा भुपिंदर सिंग हुड़ा जी कहते है कोई बात नहीं इसको consider कर लिया जाए प्लीज कंसिडर दे नेम अफ डारेक्टर ठीक है अब प्रियांका जी जवाब देंगी प्रियांका जी जवाब देंगी नहीं है ठीक है प्रिय इनका क्या हासिल होने वाला है और क्या रिजाल्ट आने वाला है क्या इलेक्शन के परिणाम होने वाले हैं यह जानते हैं आने वाले चार राजे सरकार के चुनाव जो हैं उसमें इनको हार होने वाली है यह जानते हैं हर्याना में क्योंकि विकास दिखाने के लिए है नही तो वो बार बार वहां की जनता को वही बर्गलाने की कोशिश कर रहे हैं उसी स्क्रिप्ट के आधार पे जो 2014 में चलाई गई थी आरोप बहुत सारे लगाए गए थे सारे 4 साल का कारेकाल रहा है एक भी आरोप को वो फ्रूब नहीं कर पाए है दूसरी बात में संबिच जी की बात बहुत ध्यान से सुन रही थी बहुत कम समय होता है जब इनकी बात ध्यान से सुनती हूँ इसलिए इनको इंटरफ नहीं कर रही थी इन्होंने कहा चूना लगाया है चूना तो इन्होंने देश की जनता का लगाया वोट पाते ही कह दिया कि सारे जो वादे किये थे वो जुमले हैं आज वही स्क्रिप्ट को वापस दोर आ रहे हैं फिर कहते हैं हम रास्ते चलते वाले पर F.I.R. दर्ज कर देंगे क्या भाई साहब आप तो वो सरकार बन कर आए हैं कि लोगों को पहले जेल में दबोज कर र जमीन खरीडती है एक कमर्शल नोटिफाइड जोन में 28 जनवरी 2008 में वो उसका बकाइदा स्टैंप ड्यूटी देती है क्लेक्टर जेपे फिर वसी को वो अप्लाइ करते हैं कमर्शल लाइसेंस के लिए और कमर्शल लाइसेंस अब मैं आपको बता हूँ हर्याना में करीब 36,000 एकर के land use change हुए हैं licenses के अधार पर licenses का भी payment होता है जिसका बकाइदा उन्होंने payment किया है जो charges होते हैं बकाइदा दिये गए हैं तो वो बेचता है, उसका land का नाम तो आप भी जानते होंगे, आपने भी investments किया होंगे, mutual funds में करते होंगे, stock market में करते होंगे, land में करते होंगे, जब आप बेचने जाएंगे, अगर boom हो रही है land, तो वो profit में ही बिकेगी, और यही business का मैं कहती हूँ, मूल कारण होता है कि ल पर नहीं किया है, गुर्दाओं में 11,000 एकर land use change हुआ है, पर वही साड़े तीन एकर में से धाई एकर जो commercial use के लिए मिला है, commercial license change हुआ है, उसके आधार पर यह अपना पूरी राजनीती चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, और जो उन पर भष्टाचार के आरोप लगे हैं, र जान पूच के या गलती से पता नहीं, जब पहले उन्होंने जमीन खरीदी, साड़े साथ करोड की खरीदी, साड़े साथ करोड की खरीदी, और फिर एक साल बाद land use बदल के जब बेचा, तो 58 करोड में बेचा, नहीं मैदम, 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 मुझे अब आप करेक्ट करने 7.95 total land fee cost with stamp duty, उसके बाद उनों commercial license के लिए अपलाय करते हैं, जो धाई एकर उनका commercial license मिलता है, commercial colony license charge of 7.43 करोड वो पे करते हैं, रन्यूर चाज़ 73 lakh पे करते हैं, total amount 16.11 करोड वो पे करते हैं, पांच साल बीत जाते हैं, फिर जाकर वो बेचते हैं 58 करोड में, और वहीं मता करते हैं, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, एक मिनिट, मैदम, मैदम, बात complete हो जाने दीजे, 58 करोड में ये land बेचते हैं, additional tax of 8 करोड पे करते हैं, तो आप मुझे यहां पे यह बताईए, कि इसमें open and sharp business दी है, कि क्या गलती हुई है, जारे-चार साल से कुछ तथे नह करना पड़ेगा?